Jansarokarmanchtonk के इस आभासी मंच पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं शिव कुमार पराग आपके बीच उपस्थित होकर इस आभासी मंच से अपनी कुछ कविताएँ प्रस्तुत कर रहा हूँ। मैं शुरू करता हूँ आपकी अनुमति से कि इतना खतरा चलो उठाएँ हम, इतना खतरा चलो उठाएँ हम, अपने भीतर तो सुगबुगाएँ हम। इतना खतरा चलो उठाएँ हम, अपने भीतर तो सुगबुगाएँ हम। कोई तरकीब सोचिए कैसे, कोई तरकीब सोचिए कैसे, धुंध से रोशनी में आए हम, धुंध से रोशनी में आए हम। खून में भी दरार पड़ने लगी, खून में भी दरार पड़ने लगी, दोस्ती किस तरह बचाएँ हम, दोस्ती किस तरह बचाएँ हम। और बर्फ दिल में उतर न जाए कहीं, बर्फ दिल में उतर न जाए कहीं, सोच में आग तो जलाएँ हम, सोच में आग तो जलाएँ हम। इतना खतरा चलो उठाएँ हम, अपने भीतर तो सुगबुगाएँ हम, अपने भीतर तो सुगबुगाएँ हम। और दो चार शेर सुने गज़ल के, जो वर्तमान परिवेश है, माहौल देख रहे हैं आप, कि दिलों के बीच में पत्थर दिखाई देता है, दिलों के बीच में पत्थर दिखाई देता है, बिखरता टूटता सा घर दिखाई देता है, बिखरता टूटता सा घर दिखाई देता है। और हर एक चेहरे के भीतर है सशंकित चेहरा, हर एक चेहरे के भीतर है सशंकित चेहरा, हर एक मन में कोई डर दिखाई देता है, हर एक मन में कोई डर दिखाई देता है। और यही व्यवस्था अगर चलती रही तो कल का हर एक दृश्य भयंकर दिखाई देता है। दिलों के बीच में पत्थर दिखाई देता है, बिखरता टूटता सा घर दिखाई देता है।
और आप जो स्थितियाँ हैं उनमें जन भागीदारी के अंश को भी उस उन दृश्यों को भी आप देख रहे होंगे तो उस पर एक कुछ शेर हमने कहे कि भीगे भीगे से लग रहे हैं लोग, भीगे भीगे से लग रहे हैं लोग, धीरे धीरे सुलग रहे हैं लोग, धीरे धीरे सुलग रहे हैं लोग, और इनको सोया हुआ नहीं समझो, इनको सोया हुआ नहीं समझो, आँखों आँखों में जग रहे हैं लोग, धीरे धीरे सुलग रहे हैं लोग, भीगे भीगे से लग रहे हैं लोग, धीरे धीरे सुलग रहे हैं लोग। और जो सुबह आई है उसका स्वरूप क्या है ये आप बेहतर जानते होंगे। देखें गज़ल के चंद अशार देखें कि सुबह आई है, सुबह आई है नए परचम उठाकर देखिए, सुबह आई है नए परचम उठाकर देखिए, धूप उम्मीदों में कब होती है जाकर देखिए, धूप उम्मीदों में कब होती है जाकर देखिए, और टूट जाएँगे भरम रंगों के और रेखाओं के, टूट जाएँगे भरम रंगों के या रेखाओं के, नींद से बाहर कोई सपना जगा कर देखिए, सुबह आई है नए परचम उठा कर देखिए, धूप उम्मीदों में कब होती है जाकर देखिए। और हाथ कुछ तो आएगा, हाथ कुछ तो आएगा, वो जीत हो या हार हो, हाथ कुछ तो आएगा, वो हार हो या जीत हो, ज़िंदगी की आँख से आँखें मिला कर देखिए, ज़िंदगी की आँख से आँखें मिला कर देखिए। और शेर सुनिएगा कि लोग अच्छे दिन के वादे पर निछावर हो गए, लोग अच्छे दिन के वादे पर निछावर हो गए, आए अच्छे दिन मगर किनके पता कर देखिए। लोग अच्छे दिन के वादे पर निछावर हो गए, आए अच्छे दिन मगर किनके पता कर देखिए। धूप उम्मीदों में कब होती है जाकर देखिए। और जो दो चार शेर और देखें आप एक दूसरी गज़ल के कि लोहा हूँ, हथौड़ों की चोट खा रहा हूँ मैं। लोहा हूँ, हथौड़ों की चोट खा रहा हूँ मैं। शोलों में तप के लाल हुआ जा रहा हूँ मैं। मेरा भविष्य हादसों के पार जाएगा। हाँ वर्तमान आंधियों में पा रहा हूँ मैं। मेरा भविष्य हादसों के पार जाएगा। हाँ वर्तमान आंधियों में पा रहा हूँ मैं। फिर देखता हूँ बाज के डैने खुले हुए। सुनिएगा, शेर सुनिएगा कि फिर देखता हूँ बाज के डैने खुले हुए। फिर एक चुनौती से टकरा रहा हूँ मैं। फिर एक चुनौती से टकरा रहा हूँ मैं। और शेर सुनिएगा कि अपनी ज़मीन छोड़ के जाते हुए लोगों, अपनी ज़मीन छोड़ के जाते हुए लोगों, घबराओ नहीं, आसमान ला रहा हूँ मैं। घबराओ नहीं, आसमान ला रहा हूँ मैं। मैं बिजलियों की आँख का तारा हूँ दोस्तों। शेर सुनिएगा कि मैं बिजलियों की आँख का तारा हूँ दोस्तों, अंधी गुफा में जलती गज़ल गा रहा हूँ मैं। लोहा हूँ, हथौड़ों की चोट खा रहा हूँ मैं। शोलों में तप के लाल हुआ जा रहा हूँ मैं। और फिर देखता हूँ बाज के डैने खुले हुए, फिर एक चुनौती से टकरा रहा हूँ मैं। फिर एक चुनौती से टकरा रहा हूँ मैं। और एक दूसरी अगली गज़ल के दो चार शेर देखें आपकी। कोई सिलसिला रोशनी का निकालो। आज जो स्थितियाँ हैं आम आदमी के पक्ष में, रचना और रचनाकार दोनों को खड़ा होना चाहिए, कंधे से कंधे मिलाकर खड़ा होना चाहिए लोगों के दुख दर्द में। सामाजिक सरोकारों के प्रति प्रतिबद्धता ही कवि को सच्चा कवि सिद्ध करती है। तो ये कविता की ज़िम्मेदारी है और कवि की भी ज़िम्मेदारी है मेरी समझ से। तो गज़ल के चंद अशार देखें कि कोई सिलसिला रोशनी का निकालो, कोई सिलसिला रोशनी का निकालो, मशालें ख़त्म हो तो मुझको जला लो, मशालें ख़त्म हो तो मुझको जला लो, कोई सिलसिला रोशनी का निकालो, मशालें ख़त्म हो तो मुझको जला लो। सवालों के ईंटों की हद हो गई है, सवालों की ईंटों की हद हो गई है, जवाबों के पत्थर उठा लो उठा लो, जवाबों के पत्थर उठा लो उठा लो, मशालें ख़त्म हों तो मुझको जला लो। वहाँ कैद हैं कल के कितने ही सपने, वहाँ कैद हैं कल के कितने ही सपने, लहू की ज़मानत पे उनको छुड़ा लो, लहू की ज़मानत पे उनको छुड़ा लो। सवालों की ईंटों की हद हो गई है, जवाबों के पत्थर उठा लो उठा लो। और उफनता समुंदर नहीं ध्यान देगा। शेर सुनिएगा कि उफनता समुंदर नहीं ध्यान देगा, मेरी बात मानो तो तरकश संभालो, मेरी बात मानो तो तरकश संभालो, कोई सिलसिला रोशनी का निकालो। और मेरे शब्द तकलीफ में साथ देंगे, मेरे शब्द तकलीफ में साथ देंगे। कभी दे के आवाज़ तुम आजमा लो, कभी दे के आवाज़ तुम आजमा लो, कोई सिलसिला रोशनी का निकालो। मशालें ख़त्म हो तो मुझको जला लो, कोई सिलसिला रोशनी का निकालो। और देखें, एक जो परिदृश्य हम देख रहे हैं, हम आप सभी देख रहे हैं, इस परिदृश्य में सांप्रदायिकता से लड़ने के लिए मैं समझता हूँ कि गांधी तमाम असहमतियों के बावजूद एक बड़े प्रतीक हैं हमारे पास, एक बड़े सिंबल हैं हमारे पास गांधी। उनसे असहमतियाँ हो सकती हैं फिर भी, लेकिन गांधी पर कितने हमले हो रहे हैं ये आप सभी जानते हैं। तो गांधी और वर्तमान परिवेश को लेकर एक कविता है मेरी। आप देखें कि इनके मारे नहीं मरेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे। गांधी फिर फिर जी उठेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे। नफरत के ठेकेदार दिल दिमाग में विष फैला दें, गांधी अपना काम करेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी अपना काम करेंगे। जन हक्का बक्का लगा है दिल को गहरा धक्का, गांधी जन की पीर हरेंगे, गांधी जन की पीर हरेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे। दृष्टि नहीं ली चश्मा पकड़ा, दृष्टि नहीं ली चश्मा पकड़ा, जहर बुझा मन अकड़ा अकड़ा, गांधी इनसे नहीं सधेंगे, गांधी इनसे नहीं सधेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे। भगवा दल कितनों दुत्कारे, साध्वी कितनों गोली मारे, गांधी टारे नहीं टरेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे। भीतर लिए घृणा की आंधी, राजघाट पर गांधी गांधी। भीतर लिए घृणा की आंधी, राजघाट पर गांधी गांधी। गांधी को ये क्या बूझेंगे, गांधी को ये क्या बूझेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे। मन के भीतर रहने वाले, मन के भीतर रहने वाले, गांधी कहाँ है मरने वाले, गांधी कहाँ है मरने वाले। गांधी और और फैलेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे। गांधी और और फैलेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे। गांधी फिर फिर जी उठेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे, इनके मारे नहीं मरेंगे, गांधी फिर फिर जी उठेंगे। और चूँकि मैं बनारस का हूँ, बनारस में रह रहा हूँ, तो बनारस पर कुछ कविताएँ अगर न सुनाऊं तो ठीक नहीं रहेगा। बनारस पर कुछ कविताएँ देखिए, छोटी छोटी कि आस्था के वृत्त से विद्रोह की सीमा में प्रवेश करता एक बेलौस शहर है बनारस। आस्था के वृत्त से विद्रोह की सीमा में प्रवेश करता एक बेलौस शहर है बनारस, जिसकी भावना में तुलसी तो मिजाज में कबीर हैं, जिसकी भावना में तुलसी तो मिजाज में कबीर हैं। ज़रा नज़र दौड़ाइए, ज़रा नज़र दौड़ाइए, यहीं कहीं बैठकर सुझाया था रैदास ने, मन चंगा तो कठौती में गंगा, काशी शहर नौरंगा रे भाई, काशी शहर नौरंगा। ज़रा नज़र दौड़ाइए, यहीं कहीं बैठकर सुझाया था रैदास ने, मन चंगा तो कठौती में गंगा, काशी शहर नौरंगा रे भाई, काशी शहर नौरंगा। एक दूसरी बनारस पर ही कविता देखें कि देवताओं को भी लुभाती धर्म की प्राचीन नगरी काशी, मान्यताओं में मोक्ष का पुराना प्रवेश द्वार है। पतित पावनी गंगा इससे टकराकर उत्तर वाहिनी हो जाती है, जिसके पुण्य फल के वर्णनों से भरे हैं वेद पुराण।
लेकिन लेकिन यहाँ पवित्रता के संग संग दूसरे छोर पर, लेकिन यहाँ पवित्रता के संग संग दूसरे छोर पर आराम से रहती है ठगी, उसे बाकायदे यहाँ की नागरिकता प्राप्त है। उसे बाकायदे यहाँ की नागरिकता प्राप्त है। और एक कविता देखें बनारस पे कि कितना बड़ा कौतुक, कैसा आश्चर्य, कितना बड़ा कौतुक, कैसा आश्चर्य कि महाश्मशान की नगरी काशी शोक संताप के लिए नहीं, हँसी ठहाकों के लिए जानी जाती है। अपनी मस्ती के लिए है सरनाम, चिरनिद्रा के लिए मुफीद मानी गई इस नगरी की आँखें। वैसे तो हर बखत रहती हैं उनीदी, पर जरिको खटका हुआ नहीं कि। वैसे तो हर बखत रहती हैं उनीदी, पर जरिको खुटका हुआ नहीं कि भन्ना का चौकन्ना हो जाती हैं इसकी सारी इंद्रियाँ। पर जरिको खुटका हुआ नहीं कि भन्ना का चौकन्ना हो जाती हैं इसकी सारी इंद्रियाँ। बरजस्ता काम करने लगती है छठी इंद्री भी। पर्यटक होते हैं विस्मित, रह जाते हैं दंग इस विडंबना पर कि जहाँ लोग कामना में लेकर आते हैं अपना अंत, उस जगह उमंगों में छाया रहता है वसंत। उस जगह उमंगों में छाया रहता है वसंत। ज्ञानी यहाँ आकर अटक जाते हैं, भक्त इसके हो जाते हैं, श्रद्धालु इसमें खो जाते हैं और दार्शनिक सोच में पड़ जाते हैं। कैसी यह सुबह यहाँ, कैसी ये लहरें हैं, कैसे हैं फूल खिले, कैसा ये उपवन है। मृत्यु की नगरी में जीवन ही जीवन है, मृत्यु की नगरी में जीवन ही जीवन है। और एक बनारस पर ही अगली कविता देखें कि बनारस एक चादर है, बनारस एक चादर है जिसकी बुनावट में कबीर है। बनारस एक चादर है जिसकी बना बुनावट में कबीर हैं। इसे ओढ़ कर ज्यों का त्यों धर देना होता है। हालाँकि कोई कोई ही कर पाता है ऐसा, ज़्यादातर तो कुछ न कुछ मटमैला कर ही जाते हैं, पर हाँ, कस कर झटकारते ही उड़ जाती है इसकी गर्द। कस कर झटकारते ही उड़ जाती है इसकी गर्द और चादर फिर पुराने रंग पर आ जाती है। जो भी इसे सांचे मन से ओढ़ता है एक बार, अलग नहीं रह पाता एक पल भी। स्मृति से ऐसी लिपट जाती है यह चादर, इसे ओढ़ कर, इसे ओढ़ कर मांगी जा सकती है सबकी खैर और कहा जा सकता है ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। इसे ओढ़कर मांगी जा सकती है सबकी खैर और कहा जा सकता है ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। और साथियों, अब सोचता हूँ कि एक गीत आपको सुनाऊं। आप जितने भी साथी हमसे जुड़े हैं इस Jansarokarmanchtonk के आभासी मंच पर, उन सब का पुनः मैं स्वागत करता हूँ और एक गीत आपके बीच प्रस्तुत कर रहा हूँ कि जिन्हें हम बड़े मन से, मनोयोग से चुनते हैं, वे कैसे बाद में बदल जाते हैं। जो हमारे अपने ही होते हैं वो कैसे बेगाने हो जाते हैं। गीत देखें कि जाने कैसे बदल गए, जाने कैसे बदल गए, कहलाते थे जो फौलादी, कहलाते थे जो फौलादी, सांचे के साथ ढल गए, जाने कैसे बदल गए। सांचा मतलब सिस्टम। जाने कैसे बदल गए, कहलाते थे जो फौलादी, सांचे के साथ ढल गए, जाने कैसे बदल गए, बदल गए जाने कैसे। बंद देखें। आंधी आए चाहे पानी, कहते थे हम नहीं हिलेंगे, अग्नि पताका लेकर हाथों में तूफानी चाल से चलेंगे। जाने कैसे बदल गए, जाने कैसे बदल गए। पर्वत के हौसले लिए थे जो, पर्वत के हौसले लिए थे जो, धूप लगी तो पिघल गए। जाने कैसे बदल गए, बदल गए, जाने कैसे जाने। बंद देखें कि गांव की फटी बिवाइयों को कहते थे कैसे भूलेंगे, गांव की फटी बिवाइयों को कहते थे कैसे भूलेंगे। बुधिया के शील भंग की चीखें जहां रहेंगे वहां सुनेंगे। जाने कैसे बदल गए, जाने कैसे बदल गए। अंगद के पाँव वाले थे जो, अंगद के पाँव वाले थे जो, चिकनाई पर फिसल गए। जाने कैसे बदल गए, बदल गए, जाने कैसे जाने। और आखिरी बंद सुने कि टूट टूटे छप्पर वाले दिन अपने, ढहती दीवारों की रातें, कहते थे याद रहेंगी हमको भूखी मड़ई वाली बातें। टूटे छप्पर वाले दिन अपने, ढहती दीवारों की रातें, कहते थे याद रहेंगी हमको भूखी मड़ई वाली बातें। जाने कैसे बदल गए, जाने कैसे बदल गए। चुनी हुई आँखों वाले थे जो, चुनी हुई आँखों वाले थे जो, अंधेपन पर मचल गए। जाने कैसे बदल गए, बदल गए, जाने कैसे जाने कैसे बदल गए। कहलाते थे जो फौलादी, सांचे के साथ ढल गए, जाने कैसे बदल गए। अंगद के पाँव वाले थे जो चिकनाई पर फिसल गए, जाने कैसे बदल गए। बदल गए, जाने कैसे बदल गए, जाने कैसे जाने। और एक थोड़ा दूसरे मूड का एक गीत आपको सुनाऊं कि जो तरक्की और जो बेतहाशा भागम भाग मची है इस सदी में, उसमें संबंधों और अपनापन, आत्मीयता, इन सब के लिए कितनी जगह, कितना स्पेस बचा है या हम दे रहे हैं, उस पर एक गीत देखें कि मुश्किल है परछाई देखना, मुश्किल है परछाई देखना, जीवन की कांपती नदी में मुश्किल है परछाई देखना, जीवन की कांपती नदी में। बंद देखें। बाहर से हम कितने हरे भरे, भीतर से वैकुअम हुए हैं। बाहर हैं कह कहे ठहाके, भीतर कुछ दर्द अनछुए हैं। कैसा लगता है परमार्थ को, कैसा लगता है परमार्थ को, नेकी जब बदलती बदी में मुश्किल है परछाई देखना, जीवन की कांपती नदी में मुश्किल है। और अगला बंद पढ़ रहा हूँ।
कि बढ़ आए हम विकास पथ पर, बढ़ आए हम विकास पथ पर, अंतरिक्ष में नजर गड़ाए, और उधर कई बरस बीत गए, बाबा के नेह में नहाए, सुलग रहे सुलग रहे संबंधों के धागे, सुलग रहे संबंधों के धागे, आग लगे भागती सदी में, मुश्किल है परछाई देखना, जीवन की कांपती नदी में, सुलग रहे संबंधों के धागे, सुलग रहे संबंधों के धागे, आग लगे भागती सदी में, मुश्किल है परछाई देखना, जीवन की कांपती नदी में मुश्किल है। और हम सोच रहे हैं कि कुछ दोहे आपको सुनाएं। देखें कि पकी फसल को देखकर, पकी फसल को देखकर सोचे बैठ किसान, पकी फसल को देखकर सोचे बैठ किसान, कब तक साहूकार की मुट्ठी में खलिहान। पकी फसल को देखकर सोचे बैठ किसान, कब तक साहूकार की मुट्ठी में खलिहान। और देखें कि मेहनत लागत समय का है नगण्य परिणाम, मेहनत लागत समय का है नगण्य परिणाम, कब किसान तय करेगा खुद अनाज के दाम। मेहनत लागत समय का है नगण्य परिणाम, कब किसान तय करेगा खुद अनाज के दाम। और एक दोहा देखें कि हरित क्रांति के बाद से रुका हुआ अभियान, हरित क्रांति के बाद से रुका हुआ अभियान, बस वोटों की फसल पर उनका सारा ध्यान।
हरित क्रांति के बाद से रुका हुआ अभियान, बस वोटों की फसल पर उनका सारा ध्यान। और आप देखें कि लोकतंत्र पर छा गया, लोकतंत्र पर छा गया संकट आज विशेष। दोहा देखें कि लोकतंत्र पर छा गया संकट आज विशेष, सिक्के का बस एक ही पहलू है अवशेष। आप इसकी व्यंजना समझ रहे होंगे। लोकतंत्र में पक्ष विपक्ष दोनों बहुत ज़रूरी हैं। तो लोकतंत्र पर छा गया संकट आज विशेष, सिक्के का बस एक ही पहलू है अवशेष। साठ गांठ के मिल रहे साफ साफ संकेत, साठ गांठ के मिल रहे साफ साफ संकेत, जनता है सहमी हुई जश्न मनाते प्रेत। जनता है सहमी हुई जश्न मनाते प्रेत। और सब दल लेकर हैं खड़े, सब दल हैं लेकर खड़े अपने अपने जाल। सब दल हैं लेकर खड़े अपने अपने जाल। हे साधो कुछ चेतिए देश बड़ा बेहाल। सब दल हैं लेकर खड़े अपने अपने जाल। हे साधो कुछ चेतिए देश बड़ा बेहाल। और देखें कि पारदर्शिता का हुआ विज्ञापन झकझोर। देखें दोहा देखें कि पारदर्शिता का हुआ विज्ञापन झकझोर, लीपा पोती हो गई संशय चारों ओर। लीपा पोती हो गई संशय चारों ओर। पारदर्शिता का हुआ विज्ञापन झकझोर। और एक और दोहा देखें कि अल्लाह ने रोके नहीं बलवे कत्ले आम। बहुत ज़रूरी दोहा आपको सुना रहा हूँ कि अल्लाह ने रोके नहीं बलवे कत्ले आम, दंगे भर चुप ही रहे घट घट वासी राम। अल्लाह ने रोके नहीं बलवे कत्ले आम, दंगे भर चुप ही रहे घट घट वासी राम। दंगे भर चुप ही रहे घट घट वासी राम। अब एक और कविता में दूसरे ढंग का जो आ, महान जो आभा मंडल वाले लोग हैं उनकी असलियत क्या होती है और कैसे होते हैं, इस पर एक कविता आप देखें कि बाहर निकल गए एक एक कर मेरे अंतस तक उतरे हुए लोग दबे पांव बाहर निकल गए। बाहर निकल गए एक एक कर मेरे अंतस तक उतरे हुए लोग दबे पांव बाहर निकल गए। एक एक कर पहुंच रहा था मैं उनकी तह तक। एक एक कर पहुंच रहा था मैं उनकी तह तक। खुल रही थी उनकी कलई, उतर रहा था सोने का पानी। एक एक कर पहुंच रहा था मैं उनकी तह तक, खुल रही थी उनकी कलई, उतर रहा था सोने का पानी। प्रतिरोध के नायकों ने कर लिए थे कैसे कैसे गठजोड़, जानने लगा था मैं, जानने लगा था मैं। मैंने खोज निकाली उनकी सफलता की वे सीढ़ियाँ, जिन्हें शिखर पर पहुंचकर वे लगभग विस्मित कर चुके थे। मैंने खोज निकाली उनकी सफलता की वे सीढ़ियाँ, जिन्हें शिखर पर पहुंचकर वे लगभग विस्मित कर चुके थे, और उनके अफसानों में उन सीढ़ियों का जिक्र कभी नहीं आता था। और उनके अफसानों में उन सीढ़ियों का जिक्र कभी नहीं आता था। मुझे मिलने लगे थे उनके जटिल समीकरणों के सूत्र। निस्तेज पड़ने लगा उनका आभा मंडल, उजागर होने लगा उनका छल। ऐसे में लोग डर गए और घबरा कर बाहर निकल गए। मेरी श्रद्धा सूची के बहुतेरे लोग मेरी नज़र बचाकर दबे पांव बाहर निकल गए। मेरी श्रद्धा सूची के बहुतेरे लोग मेरी नज़र बचाकर दबे पांव बाहर निकल गए। हालांकि आज भी वे कमा रहे हैं नाम जस और दूसरे तमाम लोगों की श्रद्धा के पात्र बने हुए हैं और दूसरे तमाम लोगों की श्रद्धा के पात्र बने हुए हैं। मेरी कविता उन्हें वहाँ से भी बेदखल देखना चाहती है। मेरी कविता उन्हें वहाँ से भी बेदखल देखना चाहती है। झूठ को नहीं मिलनी चाहिए कहीं ठौर, झूठ को नहीं मिलनी चाहिए कहीं कोई ठौर।
हम समझते हैं कि एक एक और गीत देखें आप। कि डोर टूट चुकी है भरोसे की, डोर टूट चुकी है भरोसे की, संयम का बाँध हुआ अब तब है। डोर टूट चुकी है भरोसे की, संयम का बाँध हुआ अब तब है। लोग खड़े हैं गुमसुम, सामने हकीकत है, तोड़ रहा दम सुंदर ख्वाब है। सब कुछ तो वे ही हैं, जनता किस गिनती में। सब कुछ तो वे ही हैं, जनता किस गिनती में। लोकतंत्र की दशा खराब है, लोकतंत्र की दशा खराब है। किसको चिंता पड़ी अवाम की, किसको चिंता पड़ी अवाम की। जो कुछ है कुर्सी का करतब है, डोर टूट चुकी है भरोसे की। संयम का बाँध हुआ अब तब है। बंद देखें कि सिंहासन पर बैठे रहते ऐठे ऐठे, जो मन में आए सो करते हैं। चमकता सितारा है संविधान हारा है, चमकता सितारा है संविधान हारा है। <clears throat> देखें इसको फिर से देखें कि सिंहासन सिंहासन पर बैठे रहते ऐठे ऐठे, जो मन में आए सो करते हैं। अमन की नहीं चिंता, जाति धर्म प्यारा है। अमन की नहीं चिंता, जाति धर्म प्यारा है। दिल दिमाग में नफरत भरते हैं, तो जल्दी ही फूटेगा देर नहीं, जल्दी ही फूटेगा देर नहीं। पाप का घड़ा हुआ लबालब है, डोर टूट चुकी है भरोसे की। संयम का बाँध हुआ अब तब है, डोर टूट चुकी है भरोसे की। संयम का बाँध हुआ अब तब है। एक आप देखें, आखिर में एक मांस के संदर्भ से कुछ कविताएँ आपको छोटी छोटी सुनाता हूँ कि मेरे लिए हर विपत्ति में ढाढ़स का एक शब्द थी माँ। मेरे लिए हर विपत्ति में ढाढ़स का एक शब्द थी माँ। माँ मेरे लिए गुल्लक थी। माँ मेरे लिए गुल्लक थी जिसमें से मेरी हर छोटी बड़ी ज़रूरत पर कुछ न कुछ निकल ही आता था हर बार। कुछ न कुछ निकल ही आता था हर बार। उसकी गोद में बहुत जगह थी। उसकी गोद में बहुत जगह थी मेरी चपलताओं के लिए। बड़ी स्वायत्तता थी वहाँ मेरी कारस्तानियों के लिए। उसकी गोद ही शायद सबसे मुफीद जगह थी मेरी नाजुक नींद के लिए। उसकी गोद ही शायद सबसे मुफीद जगह थी मेरी नाजुक नींद के लिए। इस मर्त्यलोक में भी बड़ा भय था उसके आंचल में। इस मर्त्यलोक में भी बड़ा अभय था उसके आंचल में। जैसे धरती सहती है प्राणियों का सब कुछ, माँ मेरा सब कुछ सहती रही, कभी कुछ नहीं कहा, मैं मूरख बौड़म का बौड़म ही रहा। मैं ठहरा ऊन का उलझा हुआ गोला, सुनिएगा, मैं ठहरा ऊन का उलझा हुआ गोला, माँ ही थी कि मुझे सुलझाती रही। मैं ठहरा ऊन का उलझा हुआ गोला, माँ ही थी कि मुझे सुलझाती रही। वही ठीक ठीक जानती थी मेरी गांठें, वही ठीक ठीक जानती थी मेरी गांठें।
तमतमाए पिता की आँखों से हमें पलक झपकते ओझल कर देती थी माँ। खोजते ही रह जाते थे पिता। पिता के सहज शांत होने तक। हम कहीं सपटे रहते थे किसी सुरक्षित बंकर में, जहाँ रसद पानी पहुँचता रहता था बराबर। धन्यवाद आप सबको। आज इस Jansarokarmanchtonk के आभासी मंच पर आप सभी श्रोता, दर्शक, बंधु, तमाम साथी जो भी हमसे जुड़े थे, मैं पुनः उनको, उनके प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूँ। Jansarokarmanchtonk के प्रति भी मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। नमस्कार।